तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं टॉप पाँच ऐसी स्किल्स के बारे में जो फ्यूचर में आप लोगों के लिए काम आ सकती है अगर आप एक कॉले स्टूडेंट है अगर आप एक स्कूल स्टूडेंट है तो आप लोगों कोई इन सारी चीज़ों के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है ताकि फ्यूचर में जब आप जॉब लेने के लिए जाएंगे तो आपको अनेम्प्लॉइमेंट का मू नहीं देखना पड़ेगा अगर आपको जॉब नहीं मिलती है तो आप अपने लिए जॉब क्रियेट कर लेंगे दो लोगों को और जॉब दे सकते हैं और अगर आप इन स्कूल्स को सीख के आते हैं तो आपके लिए एक अच्छी उपरचुनिटी रह सकती है फ्यूचर में एक अच्छी जॉब हासिल करने के लिए तो दोस्तों क्या है ये स्किल्स अगर आप ज़्यादा जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए एग आइज वाट्स आप मैं प्रवीन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने दिली के इस यूटीब चैनल पे तो अगर पहली बार चैनल पे आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर डो, बैल आइकन को दबा दो ताकि ऐसे वीडियो जब भी हम लेके आए आपके पास सबसे पहले पहुंच है दोस्तों बात कर रहे हैं कुछ ऐसे स्किल्स के बारे में जिंकी फ्यूचर में रिक्वायर्मेंट होने वाली है बट उससे पहले कुछ चीजे बता देता हूँ इंडिया के बारे में अगर आप लो को नहीं पता हमारी जो total population है इंडिया की वो 135 करोड से भी जादा है 2018 में ऐसे में जादतर cases में आपको ये सुनने को मिलता है कि unemployment यहां की एक बहुत बड़ी problem है unemployment के अलावा under employment भी बहुत बड़ी problem है यानि कि जिस हिसाब के पास आपके पास degrees वगरा है उस हिसाब के आपको जॉब नहीं बिल रही है degrees लेना बहुत असान है इंडिया में आप degrees के पीछे सारे ही भाग रहे हैं बट actual में वो degrees जो है यहां पर उतनी value नहीं है उन degrees की इसके लावा जो हमारा education system है वो outdated है जो चीज़ आप सीखते हैं अपने college में वो आपको industry में corporate में उन सारी चीज़ों के requirement नहीं है वहाँ कुछ और ही चीज़ चल रही है तो ऐसे में यह भी एक बहुत बड़ी problem है तो ऐसे में जिन skills के बारे में आपको बताने वाला हूँ उन skills की future में demand बहुत ज़्यादा रहने वाली है तो आपको उन सारी चीज़ों पर काम करना शुरू करना है इसके लावा मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कहां से आप इन skills को free में सीख सकते हैं आपको क्योंकि certificate के पीछे नहीं बागना है आपको skills को सीखने का आपका main मकसद होना चाहिए तो चलिए दोस्तों discuss कर लेते हैं कौन कौन सी है यह skills सबसे पहले नंबर पर आजाती है digital literacy अब जहां मैं digital literacy कहा रहा हूं मेरा मतलब है कि आपको digitally जो भी चीजे होती है जो भी activities होती है उनका पता होना चाहिए इंटरनेट पे जो भी चीजे होती है उनका पता होना चाहिए कहने का मतलब है आज की डेट में अगर हम बात करें तो इंटरनेट की access बहुत बढ़ रही है जैसे जैसे जियो आया पहले वैसे वैसे अधर जो network providers है mobile network providers उन्होंने भी अपनी cost को कम कर दिया इंटरनेट की तो यसे में जो है internet बढ़ रहा है लोगों तक पहुँच रहा है अगर हम डेटा की बात करें कि internet access कितने लोगों तक है तो मैं आपको बता दूँ इंडिया में 2018 में 500 million यानि की 50 करोड के आसपास जो है लोगों के पास internet की access है 135 करोड में से तो यह official data है से आप यह चीज तो अनुमान लगा सकते हैं कि internet जो है धीरे धीरे बढ़ रहा है और यह आने वाले समय में और भी बढ़ेगा बट digital literacy एक बहुत बढ़ी problem है internet का access तो बढ़ रहा है बट लोगों को यह नहीं पता कि internet का use कैसे सही करना है आज के समय में भी अगर हम बात करें तो लोगों को सिर्फ इतना ही पता है कि internet का मतलब है facebook, whatsapp, youtube पे video देखना यह सारी चीज़े है internet का मतलब तो एक बहुत important हो जाता है आप लोगों के लिए digital literacy होना, digital literate होना, right? इसके लाव मैं आपको कुछ topics बता देता हूँ, digital literacy से literate जो कि आप लोगों को सीखना है internet पे जैसे कि website कैसे बनाते है, blog कैसे बनाते है, application कैसे बनाते है, drop shipping क्या होता है, digital marketing क्या होता है, freelancing क्या होता है इन सारे ही topics पे दोस्तों हमारे channel पे हमने आप लोगों को detail में चीज़े बताई भी है, videos के कुछ link आपको नीचे description box में मिल जाएंगे, आप वहाँ जाके check कर सकते हैं, सीख सकते हैं क्योंकि दोस्तों, आप लोगों को इन सारी चीज़ों के बार में सीखना बहुत जरूरी है, मैं नहीं कहता है कि आप सिर्फ मेरे ही channel पे जाके, मेरे ही videos देखके सीखे, और भी बहुत सारे ऐसे लोग है, जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, awareness वेलाने के लिए, लोगों को सिखाने के लिए, आप कहीं से भी सीख सकते हैं, बट सीखे जरूर, important है सीखना, right, दूसरी चीज़ जो important है, वो है entrepreneurship, entrepreneurship का मतलब होता है business करना, start business को करना, अभी unfortunately हमारे देश में, schools वगरा में ये सारी चीज़े नहीं सिखाई जारी, colleges वगरा में ये सारी चीज़े नहीं business करेता है, business वही कर सकते हैं, जिनके पास बहुत पैसा हो, जिनके पिताजी के पास बहुत पैसा हो, जिनके फादर के पास बहुत पैसा हो, दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है, हमारे सामने live example है, धीरूबाई अंबानी का, अगर धीरूबाई अंबानी का, अगर धीरूबा आपको ज़्यादा पैसे की requirement नहीं होती, जो requirement होती है, वो है practical knowledge की, वाली ज़्यान ज़रूरी होता है, कि जो भी business कर रहे हैं, कैसे करेंगे, business में पैसा कैसे आना है, internet का use करके business करो, बहुत आगे जा सकते हो, क्योंकि आपके पास reach जो होगी, वो पूरी दुनिया में होगी, अगर एक दुकान खोल के बैठते हो, किसी मौले में, किसी market में, तो आपकी reach जो है, वो limited रहती है, बट अगर आप internet का साहरा लेते हो, तो आप पूरी दुनिया में अपना business कर सकते हो, e-commerce हो गया, इसी चीज़े आप लोगोंने सीखनी है, तीसरी जो important चीज़े वो आप लोगों को सीखनी है, वो यह है कि आपको information को access और analyze करना आना चाहिए, आज की डिट में internet के युग में बहुत सार information अविलेबल है, चाहिए आप कुछ भी चीज़ टाइप कर लो, गुगल पर उससे related आपको बहुत सारी information मिल जाएगी, तो आपको यह सीखना है कि आप अपनी जो required knowledge है, जो required information है, उसको कैसे निकाले और कैसे उसको अपने काम में लगाए, लेट से एक example के तौरप आपको बताता हूँ, मान लीजे आपके एक shirts की factory है, आप shirts बनाते हैं, अब आपको नया trendy design सोचना है, आप Google पर गए, आपने trend सर्च कर लिया कि उसमें कौन सा trend चल रहा है, मेक्सिको में कौन सा trend चल रहा है, उस हिसाब से आप लोगों ने अपने shirts की design तियार किये, कुछ नया आपके business में आ गया, आपके business expand होगा, लोग आपके product को पसंद करेंगे, तो इस तरीके से आपको, किसी भी field में आप हो, मैं ये सिर्फ एक example बता रहा हूँ, आप लोगों को उस हिसाब से जो information को access और analyze करना सीखना है, that is very important, चौती सबसे important चीज है, वो ये है कि आपको self knowledge होनी चाहिए, and I believe कि ये जो चीज है self knowledge की, ये सबसे जादा important है, आज की date में unemployment की जितनी भी problems इंडिया में हो रही है, या under employment की problems हो रही है, वो self knowledge के कारण है, जादातर cases में आज की date में इंडिया का huge जो है, तो life में आगी नहीं होले समय में आपको problem नहीं होगी, correct? इसके अलावा दोस्तों, पांच वी जो सबसे important चीज है, जो आप लोगोंने सीखनी है, वो है emotional intelligence, right? Emotional intelligence का मतलब होता है, कि आप emotionally कितने stable है, कि आप जो decisions है अपने life के, अपने personally और professionally जो आप decisions ले रहे हैं, वो गुसे में ले रहे हैं, या फिर बहुत ज़्यादा खुश है तब ले रहे हैं, ऐसा नहीं होना चीज़े, it is always advisable कि जो आप decisions लेते हैं, life में, तब ले जब आप ना ज़्यादा खुश हो, ना ज़्यादा उसे में हो, आप emotionally stable हो, वो सारे decisions आपको life में हाम नहीं करेंगे, personally as well as professionally, तो इस चीज़ का दुर्थ द्यान ज़रूर रखना है आप लोग ले, इसके अलावा जो अगर हम बात करें कि, skills कहां से सीखे, तो जैसे कि मैंना बताया है कि, online, बहुत सारे sources आजहां से सीख सकते हैं, बहुत सारे चीज़ों से related information तो आपको हमारे चैनल पर ही मिल चाहेगी, आप जाके सीखे, इसके अलावा जो और भी लोग है, उनकी information से भी ले, उनसे भी सीखे, information जितनी ज़्यादा है, उतनी आप लोग के लिए beneficial रह सकती है, important रह सकती है, इसके अलावा मैं आपको free कुछ ऐसी websites वगरा बताते दा हूँ, जहां से आप इन से related courses कर सकते हैं, जैसे कि Udemy हो गया, courses रहा हो गया, आप Google के official website पर जाके भी जो है, Google के marketing course कर सकते हैं, वीडियो के link मैं नीचे description box में डाल दूँगा, जहां पर आप जाके सीख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा कि कहा कहा से सीखना है, right, complete चीज़े हमने आप लोगों के लिए बनाई भी है, सीखना is very important, तो मैं आप लोगों को recommend करूँगा, इन सारी चीज़ों को सीखे और life में implement करे, बहुत life में कभी ये unemployment की problem नहीं रहेगी, पैसा एक बड़ा concern नहीं है, चीज़ों को सीखना एक बहुत बड़ा concern है, अगर आप चीज़ें सीखेंगे, तो पैसा आपके पास आ ही जाएगा, correct, तो दोस्तो इसी note पे इस वीडियो को ही कदम करते हैं, I hope जो हमारी कोशिश थी, आपको कुछ नया बताने की, समझाने की, वो पूरी होई होगी, इसके लावा जाके नीचे description box जरूर चेक करें, आपकी help जरूर होगी, साथ यसाथ वीडियो पसंद आता है, कर दोस्तो पसंद आता हैं,